हेलो दोस्तों, स्वागत है आज के हमारे न्यू वीडियो पर। तो आज हम आइए, आज हम आपको बताने जा रहे हैं कि इस प्लांट जो देख रहे हैं, इनकी पत्तियाँ किस तरह से पीली हो चुकी हैं और इसमें फ्लावर बिल्कुल भी नहीं आ रही है। फ्लावर देने में ये बहुत ही देर कर रही है, क्योंकि इस तरह से एक आध फ्लावर मतलब कि दो से चार दिन पर खिलते हैं। इनके देखिए इस तरह से कलियाँ हैं, पर एक भी इसमें इस तरह से इनके जो कंसियाँ निकली हुई है, इसमें एक भी फ्लावर का या इसमें कलियाँ नहीं आई है। दोस्तों, इसका वजह क्या है, इसका कारण क्या है कि ये प्लांट पर बिल्कुल भी मतलब कि एक भी इस पर कलियाँ नहीं आ रही है। ये प्लांट देने में देखिए कितने सुंदर और कितने अच्छी तरह से इनको प्लांट में पोटेशियम की ज़रूरत है। तो इसमें पोटेशियम, आप कैल्शियम, पोटेशियम सारे तत्व की ज़रूरत है। दोस्तों, इस प्लांट क्यों नहीं आ रही है, इस प्लांट पे कलियाँ क्यों नहीं आ रही है, इस प्लांट का पत्ते जो हैं आप देखिए सिकुड़न आई है, तो इसका वजह क्या है दोस्तों? तो आज हम आपको दिखाने जा रहे हैं, जैसे कि इस तरह से देखिए ये पौधे के नीचे कितनी सारे काय जमे हैं, इस पौधे में प्लांट हैं। तो इसको क्या करना है, सबसे पहले ये सब जो खरपतवार है इसको आपको दूर कर लेना है आपको इस तरह से। और इसमें आपको सबसे पहले डालना है दोस्तों, इसमें खरपतवार को दूर कर लेना है। और दूर करने के बाद दोस्तों इसमें आपको ऐसा, मैं आपको ऐसा ऐसा चीज़ दिखाती हूँ जिस प्लांट पर आप अवश्य डालोगे। जैसे कि मैं आपको दिखाती हूँ इस तरह से ये हमारे है, हमारे सिंगल सुपर फास्फेट है, इसको यूज करना है। और फिर मैं आपको दिखाती हूँ ये हमारे पास है, ये हमारे पोटास। दोस्तों इस पोटास को तो मैंने मार्केट से ख़रीद कर लाई हूँ, पर आप इस पोटास को घर पर भी बना सकते हो। जैसे कि आपके पास पोटास नहीं है तो आप जैसे लकड़ी जलाते हो, उस लकड़ी को छाई को चाल लेनी है और चालने के बाद पर पौधे पर यूज करना है। और ये हमारी गोबर की खाद है, जैसे कि ये सड़े हुए गोबर है हमारे पास। तो दोस्तों यदि आपके पास सड़े हुए गोबर नहीं है तो आप वर्मी कंपोस्ट को भी यूज कर सकते हैं, आप वर्मी कंपोस्ट को भी यूज कर सकते हैं दोस्तों। और हमारे दो, जैसे हम लोग के घर में कोई खैनी खाती हूँ या और कुछ इस चुन्नी को यूज लेते हैं तो इस तरह से आप चुन्ने की भी यूज कर सकती हैं। दोस्तों ये सारे हम मटेरियल्स को नीचे रख दिए हैं। तो अब हम आपको क्या करना है, सबसे पहले इस तरह से इस पौधे को गुड़ाई कर लेना है। जैसे कि ये काय हमारे पौधे पर आई हुई है। कुछ दिनों से मैंने इस पौधे पर गुड़ाई नहीं की है। गुड़ाई करने से ये प्लांट पर देखिए इस तरह से इसके प्लांट को खुदाई कर लेना है। ये देखिए मैंने जैसे कि कोड़ ली है। अब इसको क्या करना है, इस प्लांट पर आपको डालना है। ये देखिए, ये मैंने देखिए ये सारी मिट्टी बैठ गए हैं तो इनकी रोटी फूल कहाँ से देगी, इसमें कलियाँ कहाँ से लगेगी, ये बिल्कुल भी नहीं लगेगी, ये लगने में दिक्कत करती है। तो इस तरह से मैं आपको दिखा रही हूँ कि इस मिट्टी को मैंने गुड़ाई कर दी है। अब इसको क्या करना है, सबसे पहले ये हमारे सिंग सुपर सिंगल फासफोट है, जिसे हम आपको दिखा रही हूँ कि इस तरह से ये पौधे पर आपको किनारे किनारे डालनी है। दोस्तों आप मेरी वीडियो को यदि देख रहे होगे तो मेरी वीडियो को कर देना लाइक और चैनल को करना सब्सक्राइब, क्योंकि इस तरह से मैं इस पौधे को डाल रही हूँ। ये हमारे सुपर सिंगल फासफोट डाले हैं जो वो पौधे को न्यूट्रिशन पहुँचाने की काम में आती है। और इसको क्या करना है, इस तरह से इनकी जो छोटे छोटे पत्तियाँ हैं, ये जड़ इनकी रूटे में लगी हुई है, तो इसको क्या करना है, इस तरह से आपको साफ़ कर देना है। साफ़ करने की वजह से क्या होगा दोस्तों, इस पर फूल फल और इसमें कलियाँ बहुत ही अधिक मात्रा में ये लगने लगेगी। इसकी पत्ती बिल्कुल भी ख़राब ना होगी। ये कुड़ाई नहीं होने के कारण ये पौधे पर बहुत ही इसका गलत असर पड़ रहा था। तो मैं आपको दिखाती हूँ दोस्तों, इस तरह से मैंने सिंगल सुपर फास्फेट डाल दी है। अब आपको क्या करना है, इस पोटास को तो मैंने दोस्तों आपको बनाने के बारे में बताई हूँ, पर आप ये वर्मी कंपोस्ट या गोबर की खाद इस तरह से इसमें थोड़े मिला लें और मिलाने के बाद आप इस तरह से इसमें पोटास को भी मिला लें और इसको इस तरह से मिलाने के बाद आपको इसको भी यूज करना है। लेकिन दोस्तों आप जब भी यूज करें तो ये इनकी जड़ से कम से कम दो इंच हटकर आप इसको यूज करें, नहीं तो ये पौधे को रोटे को ख़राब कर देगी और ये पौधे बिल्कुल भी ग्रो नहीं करेगी। अब दोस्तों मैं आपको दिखाती हूँ, इस तरह से मैंने तो इसमें सारा खाद को यूज कर दी है। अब इसको क्या करना है तो दोस्तों मैं आपको दिखाती हूँ इस तरह से जो हम इस तरह से एक लीटर पानी ले ली हूँ। अब आप पानी को ले लीजिए। अब इसमें पानी को लेने के बाद आप पानी को लेने के बाद आपको क्या करना है, ये चुन्नी जो मैंने आपको दिखाई हूँ, इस तरह से इसमें इसको घोल ले। चुन्ना भी बहुत ही पौधे के लिए वर्क करता है, ये पौधे को न्यूट्रिशन को पहुँचाने में, विटामिन्स को पहुँचाने में ये काम करती है। तो इस तरह से आप घोल ले। तो दोस्तों मैंने इसमें दोनों चूने के डिबिया को, लेकिन दोस्तों ये खाने वाला चूना होना चाहिए, ये नहीं कि आप जो घर पे पोचाड़े करते हैं उस चूने को भी यूज़ कर सकते हैं। तो इसको बिल्कुल भी गलतफहमी में ना ले और इसको बिल्कुल भी यूज़ ना करें। तो मैंने इसमें डाल दी है। अभी इसको क्या करना है, इस तरह से हाथ की मदद से इसको घोल देना है। अब चलिए मैं आपको डाल कर दिखाती हूँ गुल्हड़ के पौधे पर कि ये गुल्हड़ के पौधे जो हैं वो बहुत ही बढ़िया इसकी वर्क करती हैं। ये देखिए मैंने इस तरह से आप डाल दें, डालने से इसका रिस्पॉन्स बहुत ही बढ़िया आएगी दोस्तों। तो दोस्तों मैंने आपको तो यहाँ डाल कर दिखाई हूँ, इस तरह से खरपतवार इसके न्यूट्रिशन पौधे तक पहुँचेगी। इसकी कलियाँ तो मैंने आपको दिखाई हूँ कि ये इसमें एक भी कलियाँ ना आई नहीं आई है, पर आपको मैं दिखाती हूँ दूसरे कलियाँ की तरफ कि ये देखिए यहाँ पर तो आपको दो से तीन कलियाँ नज़र आ रही है दोस्तों। तो इस तरह से आपको इस पौधे पर इसका पौधे का रिस्पॉन्स आपको कैसा लगा, यदि अच्छा लगा होगा इस पौधे को तो मेरी वीडियो को कर देना लाइक और चैनल को करना सब्सक्राइब दोस्तों। Bye bye.